भारतीय जनता पार्टी ने अपने लोकसभा के लिए एक सौ पंचानवे प्रत्याशियों की लिस्ट जारी कर दी है। उन सभी एक सौ पंचानवे जगह पर खुशी का माहौल है, वहां पर जश्न मनाया जा रहा है, लेकिन जिन जगहों पर अभी सीट की घोषणा नहीं हुई है, प्रत्याशी की घोषणा नहीं हुई है, वहां पर सन्नाटा पसरा हुआ है। और ऐसी ही एक सीट है कानपुर नगर की। यहाँ पर सन्नाटा क्यों पसरा हुआ है, इसके कई सारे कारण हैं, वो आज हम आपको बताते हैं। सबसे पहली बात तो ये कि इस पूरे क्षेत्र में जो कानपुर बुंदेलखंड क्षेत्र है, ये काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है राजनीतिक दृष्टिकोण से। और ये सभी यहाँ पर अगर बात करें तो ये कानपुर बुंदेलखंड में 10 लोकसभा सीटें हैं। उन 10 लोकसभा सीटों में से 9 सीटों पर प्रत्याशियों की घोषणा हो चुकी है और अगर कोई बची है तो वो बची है सिर्फ और सिर्फ कानपुर नगर की सीट। इसी बात को लेकर यहाँ पर सन्नाटा भी पसरा हुआ है और सबके दिलों की धड़कनें भी बढ़ी हुई हैं। क्यों? उसका कारण यह है कि ये कयास लगाए जा रहे थे लगातार कि आखिर कानपुर से कौन प्रत्याशी लोकसभा का हो सकता है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। अगर हम अभी तक की लिस्ट की बात करें तो जो भी लिस्ट की घोषणा हुई है उसमें हमने देखा कि ज़्यादातर जीती हुई सीटों पर भाजपा ने अपने उन्हीं सांसदों को रिपीट किया है जो कि वर्तमान में सांसद हैं। ऐसे में अगर मान लिया जाए तो यहाँ से अगर हम कानपुर नगर की सीट की बात करें तो सत्यदेव पचौरी भी भाजपा के वर्तमान में सांसद है और इस लिहाज से उनकी सीट भी रिपीट होने की संभावना है। लेकिन अगर यही सारा पैमाना था तो फिर कानपुर नगर की लोकसभा सीट की घोषणा हो जानी चाहिए थी, क्योंकि जब आसपास के जो 10 लोकसभा सीटें हैं उसमें से 9 पे घोषणा हो गई। यहां तक कि जो कानपुर के कई सारे विधानसभा जिस लोकसभा में आते हैं, यानी कि अकबरपुर सीट, वहां से भी वर्तमान सांसद देवेंद्र सिंह भोले को रिपीट कर दिया गया। तो फिर कानपुर सीट में ऐसी क्या बात थी जिसकी की घोषणा नहीं की गई, यही आज चर्चा का विषय बना हुआ है। दूसरी बात, अभी तक लगातार ये बात हो रही थी कि 75 वर्ष या उससे ऊपर के प्रत्याशियों को बीजेपी टिकट नहीं देगी और उसका ज़्यादातर जो जोर है वो या तो युवा प्रत्याशियों पे रहेगा और या फिर उन पे रहेगा जिनकी की उम्र 75 वर्ष से नीचे है। लेकिन जिस तरह से हेमा मालिनी को टिकट दी गई है और उनकी उम्र 75 प्लस है, तो इसको देखते हुए ये संभावना जो कि सत्यदेव पचौरी के साथ बताई जा रही थी वो भी फिर फिट नहीं बैठती है इस पूरे आंकड़े में। यानी एक तरफ ये कहा जा सकता है कि सत्यदेव पचौरी के साथ एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट हुआ है और दूसरी तरफ ये भी कहा जा सकता है कि एक माइनस पॉइंट है। प्लस पॉइंट ये हुआ है कि जो हेमा मालिनी को टिकट मिल गई और उनकी उम्र भी 75 प्लस है, तो ऐसे में सत्यदेव पचौरी के साथ जो कयास लगाए जा रहे थे कि उनकी 75 वर्ष की आयु उनकी आ, उससे आगे बढ़ चुकी है, तो ऐसे में उनको नहीं मिलेगी। तो अब ये मामला आ सकता है कि अगर हेमा मालिनी को टिकट मिल सकती है तो फिर सत्यदेव पचौरी को क्यों नहीं।
और दूसरी बात, अगर हम माइनस पॉइंट की बात करें तो माइनस पॉइंट की बात यह है कि ये भी कहा जा सकता है कि जब 10 लोकसभा सीटें थीं कानपुर बुंदेलखंड क्षेत्र में, यहाँ तक कि जो कानपुर नगर के साथ मानी जाती है अकबरपुर सीट, उस पे भी प्रत्याशियों की घोषणा हो गई, 10 में से 9 प्रत्याशियों की घोषणा हो गई, तो फिर आखिर कानपुर लोकसभा सीट पर घोषणा क्यों नहीं हुई? जीते हुए सांसद हैं सतदेव पचौरी, लगातार इस यहाँ इस सीट पे बने हुए हैं और उसके बाद भी अगर उनके नाम की घोषणा नहीं होती है तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं पेच फंसा हुआ है, क्योंकि भाजपा की पहली लिस्ट में सिर्फ वही नाम, उन्हीं सीटों के नाम नहीं आए हैं जिनके बारे में ये कहा जा रहा है कि अभी इस पे पेच फंसा हुआ है या फिर अभी तक आला कमान ये तय नहीं कर पाया है कि यहाँ से किसको टिकट देना चाहिए। तो इन सब बातों की वजह से अगर हम कानपुर की बात करें तो जब से लिस्ट की घोषणा हुई है तब से भले ही उन सीटों पर हंसी खुशी का माहौल हो, जश्न मनाया जा रहा हो जहां पर टिकट मिल गए हैं, लेकिन अभी कानपुर नगर पे बिल्कुल सन्नाटा पसरा हुआ है और सभी को इंतज़ार है उस लिस्ट का जिस पे कानपुर लोकसभा सीट पे प्रत्याशी का नाम की घोषणा होगी। अनुराग अग्रवाल, TV9 Kanpur.